तो यह है हमारा फास्ट रूम एक रास्ता यहां से एक रास्ता जो गेट बनते हैं वहां से और यह वाला लॉबी को जाता है बहुत खतरनाब धूंप और यह बहुत साथा तो यह बगल आले घर पे भी चल रहेगा हेलो दोस्तों वैलकम तु माइ नीव व्लॉब तो कैसी हो आप सभी मैं उमीद करती हूँ आप सब एक दम स्वास्त होंगे, मस्त होंगे और अपने काम में व्यास्त होंगे तो दोस्तो नई दिन की नई शुरवात के साथ मैंने आज का vlog स्टार्ट कर गया सुबह के साड़े दस बजे से और आज का vlog थोड़ा सा लेट स्टार्ट है क्योंकि आज है संडे और मैंनी थोड़ी लेट खुली तो मतलब नहाने दोने ब्रेक्पस अगरा करने में मुझे टायम लगया था तो अब जाके मैं फ्री हो रखी हूँ और जो आज का vlog है वो रहेगा हमारा home tour vlog क्योंकि personally मुझे बहुत सारे लोगों ने message और call करके बोला है कि home tour vlog बनाओ तो आज finally मुझे time मिल जा है oops तो अब हम बहार का मरक here नहीं दिखा सकती कि बाहर काम चल रहा है तो मैं दिखाती हो क्या काम चल रहा है जब बहार काम चल रहा है जिब बहार सब को पर्म में दिखाओंगे आपको बाहर om जो पडोसी है उनके भावी काम चल रहा है तो सब गिच पिच गिच पिच हो रखा है तो आभी मैं पहले अले कमरे से स्टार्ट करती हूं टूर यह है हमारा फ्रण्ट गेट जो कि हम बंद रखते हैं क्योंकि उधर से भी एक और गेट है वहां से एंट्रेंस है यहां पर बं इस तरीके से है आका रूम अब वहां पर रखिये बहुत सारी उस सारी उस-सारी व्रिम्स रखिया अब लगानी बाकि countries हैं वो लगी नहीं है ठोड़ी बहुत लगी हैं ना रखिये और अब भूत सारीरी में साम तो यह है हमारा फास्ट रूम एक रास्ता यहां से एक रास्ता जो गेट बंद है वहां से और यह वाला लॉबी को जाता है तो यह है यह पूरी फैमिली की फोटो और इसमें तो अभी बहुत सारी चीजे थी स्लिप में वो सब हटा दिये क्योंकि हाँ पर इतनी जगा ने थी कि रख सके तो थोड़ी थोड़ी रखिये और इसको कोई जानता है तो कॉमेंट करके बताना यह हमारा छोट अशा बेबी है जिसको हम बहुत ज़दर मिस करते हैं क्योंकि यह कभी-कभी आता है तो इसको हम पहुत ज़दर मिस करते हैं एक यह है हमारा बेबी एक यह बेबी है यह बड़ा बेबी है वो छोटा बेबी है तो यह रहा हमारा फर्स्ट रूम एक बार फिर से दिखा देते हैं ऐसे करके तो अब चलते हैं यहां उसके बाद यहां से आने पर सबसे पहले आता है kitchen lobby है उसके बाद इस side में kitchen आता है यह है मंदिर वारा रूम तो यह kitchen और हमारा खाना बन चुका है अभी kitchen भी properly मतलब सजाया नहीं है क्यूंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि कम मकान बनने से नहीं होता है बहुत सारी चीज़ उसके बाद चाहिए होती है तो उसके बाद ही सजाएंगे अभी हमने ऐसे ही कर रखा है kitchen को we're offer to यह लकड़ी की अलमारी जो कि बहुत सार कुराणिया बहुत मजबूत है तो यह रहा हमारा किचन तो अब बारी है मंदिर की तो यह रहा हमारा मंदिर बारी है अनला कि यह कुछ इस तरी कैसे हमारा मंदिर और एक नए हाफरी गनेश मगवान की यह फ्रेम है उजो दीदी ने खुद से बना रखी है पर इसको लगाने की जिगन आए तो आप कॉमेंट करके बताने कि कैसी लगा है खुद से बना रखी है दीदी ने नाई है तो यह रहा मंदिर अब इसके बाद चलते इस वाले रूम में एक रूम इस साइड़ है इस वाले रूम में चलते है पहले तो यह भी ऐसे ही हो रहा है भी सारी अच्छी से रापूरेशन नहीं कर आप लिए और टीवी नहीं लगा रखा है तो यह टीवी तब सब कुछ ऐसी अभ तो एक ही वाला रूम है एक फ्रेम ही हाँ पर भी लगा रखिये उसके बाद बारी आती है इस वाले रूम की यह है रूम इस वाले रूम पर कोई भी फ्रेम ने लगी है इस यह वाला रूम भी खाली है इसमें लगाएंगे फ्रेम यहां पर साउन सिस्टम वगेरा रख रहे हैं तो अब हम चलते हैं च्छत में च्छत तो यह बगल वाले घर पे भी चल रहे हैं काम इस वजी से मैंने बाहार नहीं दिखाया आप लोगों को च्छत पे चलते हैं देखते हैं कि दूप औरी होगी च्छत पे है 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 हो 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 है है तो यह है च्छत कप्रे रखे हैं सुखाने बहुत खतरनाग धूप बोरी च्छत में बहुत स्यादा नीजे जाने में फाइदा है है तो चलते हैं नीचे तो अभी मैं आ चुकी हूँ रूम पे यही था हमारा होम टोर अभी बहुत शारी चीज़े हैं जो अभी यूटिलाइस करनी है रूम्स पे भी और मतलब छत बागेर varios बहूत सारी चीज़े मैंने उसका home tour आपको दिखा दिया बहार जब अभी अच्छे से बन जाएगा तो बहार का मैं दूसरे व्लॉग लेकियाऊंगी उसमें दिखाऊंगी तो उमीद है आपको आज का व्लॉग पसंद आए होगा अगर आपको आज का व्लॉग पसंद आए तो